तो दोस्तों हम बात करें cruiser बाइक के बारे में जो ola ने लॉन्च की है। दिखने में तो काफ़ी ज़्यादा मैसिव और मस्कुलर दिख रहे हैं। ये है इसका साइड से लुक जिसमें मोनो सस्पेंशन दिख रहा है एंड सीट इसकी थोड़ी सी पतली लग रही है। इसको बहुत ही ज़्यादा वाइड हैंडल बार्स दिए हैं जो कि काफ़ी अच्छे लगते हैं और काफ़ी अच्छी पोजीशन देते हैं।
और अगर आप फ्रंट हेडलाइट देखते हो तो वहाँ पे डीआरएल दिया हुआ है जो कि काफ़ी पावरफुल है। और अगर साइड लुक से आप देखोगे तो जो अलॉयज दिख रहे हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा।
और दोस्तों इसका रियर टायर जो है वो मोटर को कनेक्टेड है चेन ड्राइव से, जो कि एक काफ़ी नया कंसेप्ट है ईवी बाइक्स में। तो दोस्तों अभी बात करूंगा रोडस्टर बाइक की, जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई है। ये रोडस्टर बाइक का जो हेडलैम्प है वो मुझे ड्यूक की याद दिलाता है, उसमें भी डीआरएल लगा हुआ है। अगर फ्रंट टायर की बात करूंगा तो यहाँ पे बड़ा सा डिस्क दिया हुआ है और टेलीस्कोपिक सस्पेंशन है। और दोस्तों इसको जो सीट आती है वो डुअल सीट है, वो डिवाइडेड है टू पार्ट्स में, जैसे कि अपना पल्सर 220 या ड्यूक में आता है। तो दोस्तों बात करूंगा टेल लैंप की, तो इस तरीके का कुछ टेल लैंप आता है और इसको आता है मोनो सस्पेंशन। तो दोस्तों अभी बात करते हैं एडवेंचर टूरर बाइक की। तो ये बाइक दोस्तों यूज करते हैं लेह लद्दाख या कहीं पे भी ऑफ रोड जाने के लिए। जो लोगों को ऑफ रोड ज़्यादा पसंद है तो ये बाइक आपके लिए है दोस्तों। तो दोस्तों अगर इस बाइक का अगर मैं हेडलैम्प की बात करूँ तो वर्टिकल डीआरएल इसमें आता है। और दोस्तों अगर सीट की बात की जाए तो बाकी बाइक्स के कंपेरेटिवली इसकी सीट काफ़ी पतली आती है। और दोस्तों ये जो राउंड सर्कल आपको दिख रहा है यहाँ पे आती है गाड़ी की मोटर। और दोस्तों इस बाइक के साथ में आपको टॉप रैक माउंट मिल जाता है और साइड पैनियर्स अटैच करने के लिए भी एसेसरीज मिल जाती है। और दोस्तों अब हम बात करेंगे sports bike के बारे में, जिसका लुक काफी फ्यूचरिस्टिक डिजाइन जैसा दिखता है और फ्रंट में आता है इसको एक सिंपल सा डीआरएल और इसका लुक बिल्कुल भी समझ में नहीं आता है। अगर आप फ्रंट साइड सस्पेंशन अगर देखोगे वो भी काफी ज्यादा फ्यूचरिस्टिक डिजाइन जैसा ही है। और दोस्तों इस बाइक के साथ में कन्वर्टेबल फुटपेग्स आपको मिलते हैं, जो आइदर आप स्पोर्ट्स मोड में यूज कर सकते हो या कंफर्ट मोड में इसको यूज कर सकते हो। दोस्तों फ्रंट साइड पे जैसे सिंगल लाइन डीआरएल इसको दिया है, same single line tail lamp इसको दिया है and full cover rear tyre इसको दिया है, जिसकी साइज काफी ज्यादा बड़ी है। तो दोस्तों आपको कौन सी बाइक पसंद आई है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you.